नमस्कार हमारे प्यारे विद्यार्थियों आज हम सब इस विडियो में व्यवसाइक अध्ययन पुस्तक का दूसरा अध्याय शुरू करने जा रहे हैं इस अध्याय का नाम है व्यवसाइक संगठन के स्वरूप आपको याद होगा पहले अध्याय में हमने व्यवसाइक की बहुत सरल बारीकियों को समझा और हमने जाना कि व्यवसाइक क्या होता है और उसकी क्या विशिष्टाएं होती है इस अध्याय में हम बात करने वाले हैं व्यवसाइक के विभिन्य स्वरूपों की अगर आप इसे फिर से पिछले अध्याई से जोड़ कर देखें तो आपको याद होगा कि पिछले अध्याई के अंत में हमने एक छोटी से विशय पर चर्चा की थी कि कोई भी व्यवसाई शुरू करने से पहले हमें कई कारकों का ध्यान देना होता है उन्हें से कारक था कि व्यवसाई के स्वामित्व का क्या स्वरूप होगा तो इस प्रकार स्वामित्व के आधार पर हम यह पाते हैं कि व्यवसाई क संगठन के पाच प्रकार हैं पहला एकल स्वामित्व दूसरा सयुक्त हिंदू परिवार व्यवसाई तीसरा साजदारी चौथा सहकारी समितिय और पाच्वा सयुक्त पूंजी कंपनी हम इस अध्याय के दो भागों में एक एक करके इन सभी प्रकार के व्यवसायों को और इनकी बारीकियों इनके विशिष्टा और इनके गुणों और सीमाओं को चर्चित करेंगे और इनके चर्चा करेंगे तो शुरू करते हैं सबसे सबसे सहरल प्रकार के व्यवसायक संगठन से सबसे पहला संगठन का स्वरूप है एकल स्वामित्वा जैसा कि बच्चों नाम से आप समझ सकते हैं कि इसमें एक स्वामी होता है अर्थात यह ऐसा व्यवसाय है जिसका नियंत्रण इसको चलाना इससे होने वाले लाब को प् उठाना यह सब कुछ एक व्यक्ति करता है यह पूरा व्यवसाय एक व्यक्ति के द्वारा स्वयम नियंत्रित किया जाता है बच्चों ऐसा व्यवसाय आपको समानित है बहुत छोटे प्रकार के व्यवसायों में देखने को मिलेगा क्योंकि जैसे जैसे कोई व्यवसाय अपने भोगताओं को देनी हैं जो हमारे अलावा शायद कोई और नहीं दे सकता वहां पर हम अपने नियंत्रन में सब कुछ रखते हैं और जब तक आकार छोटा है तब तक उसको रखते हैं तो इस तरह के विवसाई की मुख्य विशेश्टाई क्या निकल कर आती हैं सबसे लिए पहले विशेश्टा ये है इस तरह के विवसाई को हमारे देश में शुरू करना और चलाना बहुत सरल है इसकी स्थापना भी सरल है और इसको बंद करना भी सरल है क्योंकि इस तरह के विवसाईओं के के लिए हमारे देश में कोई विशेश कानून नहीं है जिसकी वजह से इसे शुरू करने में बहुत जादा कानूनी दस्तावेज या अन्य कानूनी अवश्यक्ताओं की का सामना नहीं करना पड़ता है इसी प्रकार अगर कल को भी विवसाइप बंद भी करना जाहें तो भी इसके लिए बहुत कुछ ऐसे विशक्ताओं की पूर्ति हमें नहीं करने पड़ती इसको बंद करना भी बहुत आसान होता है पहले विशेश्टा हो गई कि स्थापना और बंद करना दोनों ही बड़ा आसान है दूसरी विशेश्टा यह है कि इस तरह का व्यवसाइप पू इस तरह के व्यवसाइप का कोई स्वातंत्र स्वरूप नहीं होता यानि कि अगर कानून की नजरों में यह जाता भी है तो कानून व्यवसाइप और व्यवसाइप को एक ही मानता है आप आगे अन्य प्रकार के व्यवसाइप में देखेंगे कुछ जगों पर कि स्वामी औ तरह का समझोता या खरित परोक्त नहीं कि जा सकती अगला अगली विशेष्टा जो है वो यह है कि इस तरह के व्यवसाय में निरंतरता भी कम पाई जाती है इसका अर्थिया हुआ कि क्योंकि स्वामी और व्यवसाय बहुत जादा अपस में जुड़े हुए हैं तो अगर कल क स्वामी को कुछ हो जाता है उसके मृत्ति हो जाती है या कुछ भी इस तरह की घटना घट जाती है तो उसके साथ-साथ व्यवसाय का भी अंत हो जाता है यानि इस व्यवसाय के निरंतरता अनिश्चित है या कभी भी खतम हो सकता है तो इस प्रकार हम इस व्यवसाय के बार में मिलेंगे जैसे कि अगर हम गुडों की बात करें, तो सबसे पहला गुड़तों बच्चों ये हैं कि सारा नियंतरण एक व्यक्ति के मेरे मालो हाथों में होने से सारा लाब मेरा है यदि व्यवसाई अच्छा चलता है और इसमें हमें लाब होता है तो इस पूरे लाब का फाइदा जो है वो एक व्यक्ति को मिलेगा स्वामी को मिलेगा तो यह इसका बहुत बड़ा फाइदा है कि सारा लाब एक व्यक्ति के पास ही आ जाएगा इसका दूसरा फाइदा यह है कि क्योंकि ये व्यवसाई एक व्यक्ति के द्वारा नियंतरित और प्रबंधित भी होता है तो इससे जुड़ीवी सारी सूचनाएं उसी के पास रहती हैं सूचनाओं की गोपनियता बनी रहती है अपने व्यवसाई से जुड़ीवी वित्य सूचनाएं किसी के साथ साजा करना इसमें अनिवारे नहीं है तो इन सूचनाओं को हम गोपनिय रख सकते हैं इसका तीसरा फायदा यह है कि क्योंकि इसमें सारे निर्ने और सारा नियंतरन एक व्यक्ति के पास है तो सभी निर्ने बहुत जल्दी होते हैं निर्नेओं को लेने में समय और देरी कम होती है तो यह इसके कुछ मुख्य फायदे निकल कर आते हैं अगर हम इसके अबगुणों या सीमाओं की बात करें, तो क्योंकि एक व्यक्ति सारा व्यवसाय खुद देख रहा है, प्रबंधित कर रहा है, तो उसकी प्रबंधन की सीमाए होती है, प्रबंधन की कुशलताओं में कम्या होती है, एक व्यक्ति हर कारिय में निपुण नहीं होता तो इसके कारण इस व्यक्ति का प्रबंधन उतना अच्छा या कुशल नहीं माना जाता है इसी से हम तीसरी कमी निकाल सकते हैं कि क्योंकि सारी हानी एक व्यक्ति को उठानी पड़ेगी तो उस व्यक्ति का जो स्वामी है उसका दाइत्व अनिश्चित होता है उसके उपर सारा दाइत्व है पुरे व्यक्ति का और अगली कमी यह है कि क्योंकि व्यक्ति अकेला है और सब कुछ उसके उपर ही निर्भर है तो अगर उस वेक्ति को कुछ हो जाता है तो इसके साथ विवसाइग भी अंत हो जाएगा यानि कि विवसाइग की जो आईू है वो बहुत अनिश्चित होती है तो बच्चों हमने इस प्रकार के विवसाइग की विशिष्चाए थो देखी ही उन विशिष्टाओं से हमने ये सीखा कि कैसे हम गुण और अबगुण निकाल सकते हैं तो ये आपका पहले प्रकार का विवसाय था जो सबसे सरल, सबसे आसान तरीका है हमारे देश में विवसाय करने का कि आपकेले कोई विवसाय शुरू करें, सारी पूंजी खुद लगाए, सारा मुनाफ़ा या नुकसान खुद उठाए इससे जुड़ी ही जितने भी इसके फायदे हैं और जो भी कम्या है वो सारा आप खुद उसका सामना करें तो बच्चों जो दूसरी प्रकार का विवसाय है, यह है सयुक्त हिंदी परिवार विवसाय है, यह बहुत ही विशेश प्रकार का विवसाय है, क्योंकि यह भारत में ही विशेश रूप से पाया जाता है इस व्यवसाई में एक हिंदू परिवार अपनी पैतरिक संपत्ती का इस्तमाल करकर एक व्यवसाई को आगे बढ़ाता है इस प्रकार के व्यवसाई में सदसेता लोगों को या परिवार के सदसेओं को जमन के साथ ही मिल जाती है भारत में हलाकि इस व्यवसाई के लिए आर्थिक रूप से कोई विशेश कानून नहीं है किन्तु यह व्यवसाई फिर भी हिंदू कानून के अंतरगत आता है इस तरह के व्यवसाई का संचालन जो है वो परिवार का मुख्या यह सबसे बड़ा सदस्य होता है वो करता है उसे हम करता के नाम से जानते हैं तो करता कौन हुआ? करता वो व्यक्ति है जो ना केवल परिवार का मुख्या है बलकि वो इस व्यवसाई को नियंतरित और प्रबंदित भी करता है करता के अलावा जो परिवार के अन्य सदस्य है वो सह शमांशी कहलाते हैं तो इस तरह से अगर हम इसको एक सार के रूप में व्यक्त करें तो सयुक्त हिंदू परिवार एक ऐसा व्यवसाई है जहां एक सयुक्त परिवार जो की हिंदू धर्म से जुड़ावा परिवार है उसके सदस्य मिलकर इस विवसाई को चलाते हैं इस विवसाई का नियंत्रन जो है वो परिवार के मुख्या के हाथ में होता है जिसे हम करता कहते हैं और यहां व्यवसाय भारत के हिंदू कानून के अंतरगत आता है तो बच्चों हमने जो ये इस प्रकार के व्यवसाय का एक परीचाय देखा है आये इस परीचाय से हम इसके कुछ मुख्य लक्षणों को या इसकी विशेष्टाओं को निकालते हैं अगर हम इसकी सबसे पहली विशेष्टा की बात करें तो इस प्रकार के व्यवसाय का निर्माण कैसे होता है इसके निर्माण के लिए दो मुख्य शर्ते हैं पहली शर्त इस तरह के व्यवसाई में परिवार के कम से कम दो सदस्य शामिल होने चाहिए और दूसरी शर्त ये व्यवसाई तब ही हो सकता है जब इन सदस्यों के पास परिवार की कोई पैतरिक संपत्ती हो जिसका उप्योग करके ये उस व्यवसाई को चला रहे हो तो दो सदस्य और पैत्रिक संपत्ती ये दो मुख्य शर्ते या जरूरते हैं इस प्रकार के व्यवसाई को करने के लिए दूसरी विशेष्टा इस प्रकार का व्यवसाय का जो नियंतरण है वो एक व्यक्ति के हाथ में होता है जिसे हम करता कहते हैं करता परिवार का मुख्या होता है तीसरी विशेष्टा इस प्रकार के व्यवसाय में क्योंकि परिवार के सदस्य ही से मिलकर चला रहे हैं तो एक सदस्य पैदा होते ही परिवार के अंदर जन्म लेते ही वो इस व्यवसाय का सदस्य बन जाता है तो इसी लिए हम कह सकते हैं कि इस तरह का व्यवसाय नाबालिक स से भी विवसाई का हिस्सा हो सकते हैं चौथा इस तरह के विवसाई में जो दाइत्व है वो करता के ओपर तो अनिश्चित अदाइत्व होता है यानि कि अगर विवसाई हानी में जाता है और विवसाई को अपने रिंड चुकाने की अवशकता पड़ती है तो उन रिंडों क को चुकाने के लिए करता के व्यक्तिगत संपत्ति का प्रियोग भी किया जा सकता है करता का दायत्व जो है वो अनिश्चित है तो जितना एक सदस्य का व्यवसाई में हिस्सा या अंश है उसको उतना ही दायत्व या जिमिदारी उठानी पड़ेगी व्यवसाई के इरणों क को चुकाने की उस सदस्य के व्यक्तिगत संसादनों या संपत्तियों को व्यवसाई के इरण को चुकाने के लिए नहीं लिया जा सकता है इसकी चौथी विशेश्ता यह है कि इस तरह के व्यवसाई में सभी निर्णे एक व्यक्ति जैसा कि हम देख चुके हैं करता उसके हा व्यवसाय में निरंतरता बनी रहती है क्योंकि यदि किसी कारण वर्ष करता अपना दाइत्व नहीं निभा पाता या मान लेते हैं करता की मृत्ति हो जाती है तो इसके बाद जो परिवार का अगला सबसे बड़ा सदस्य है वो करता का कारिभार संभाल लेगा और व्यवसाय निरंतर चलता रहेगा तो बच्चों इस तरह से हमने पाँच विशिष्टाएं इस व्यवसाय की देखी हैं पहली यह व्यवसाय निर्माड या इसका निर्माड कैसे होता है दो सदस्यक और एक पैतरिक संपत्ति के साथ दूसरा इसका नियंतरण करता के हात में होता है ती रहती है करता के जाने के बाद भी यह व्यवसाय अगला जो व्यक्तिकरता बनने का उत्तरादिकारी होता है वो उठा सकता है तो इन विशेष्टाओं से हम फिर से वही करेंगे जो हमने पिछले संगठन में किया हम इन विशेष्टाओं से कुछ गुण और कुछ अब गुण निकालेंगे तो अगर हम इस प्रकार के व्यवसाई के गुणों की बात करें तो सबसे पहला गुण इसका यह है कि इस तरह के व्यवसाई में प्रबंधन बहुत प्रभावशाली होता है नियंतरन बहुत प्रभावशाली होता है क्योंकि नियंतरन परिवार का जो सबसे बड दूसरा सदस्यों की जो जिम्मेदारी है दाइत्व है वो सीमित है तो सदस्यों को इस बात की परिशानी नहीं होती कि व्यवसाय के इरिणों को चुकाने के लिए उनका जो व्यक्तिगत संपत्ति है वो जा सकती है इसकी उन्हें कोई परिशानी नहीं होती और तीसरी या ती लेकिन साथ-साथ इसके कुछ अबगुण भी है इसका एक अबगुण तो यही है कि जो करता है जो इतनी महनत कर रहा है व्यवसाय के लिए उसे अनिश्चित भार और दाइत वह उठाना पड़ता है यदि व्यवसाय में बहुत रिण या बहुत हानी हो जाए तो करता का जो कि अव्यक्तिकत संपत्ति है वो भी छेन सकती है दूसरा क्योंकि एक व्यक्ति जो की जरूरी नहीं है कि वो प्रबंधन का या प्रबंधन का प्रिस्ट्षन लेकर आया होगा ऐसा जरूरी तो नहीं है तो वो व्यक्ति इस तरह के व्यवसाय को प्रबंधित कर रहा है तो क जिसकी कमी निकल कर रहाती है कि इस तरह के वेवसाई का प्रबंधन उतना अच्छा नहीं होता कई बार बच्चो अब हम जो तीसरी प्रकार के वेवसाईक संगठन की बात करने जा रहे हैं ये एक बड़ा विशेश वेबसाईक संगठन है क्योंकि ये वेबसाई होने के साथ साथ ये इसके अंदर सामाजिक कल्यान और एक समाजवाद की भावना भी छिपी हुई है ये व्यवसाईक संगठन है सहकारी समिती सहकारी शब्द का मतलब होता है एक साथ एक जुठ होकर मिलकर काम करना सहकारी यानि साथ मिलकर कारी करना तो सहकारी समिती एक ऐसा व्यवसाईक संगठन है जहां कुछ व्यक्ति अपनी स्वेश्चा से मिलकर अपने सदस्यों के कल्यान के उदेश्य हेतू एक व्यवसाई की स्थापना करते हैं इस व्यवसाई का मुख्य उदेश्य होता है व्यवसाई से जुड़ेवे सबी सदस्यों का कल्यान करना या उनके कल्यान से जुड़ेवे कारियों को बढ़ावा देना भारत में इस तरह का व्यवसाई कानूनी तोर पर सहकारी समिती अधिनियम सन 1912 के अंतरगत आता है इसका अर्थिया है कि अगर हम इस तरह का व्यवसाई करना चाहते हैं तो हमें हमारे व्यवसाई को इस अधिनियम के अंतरगत पंजिकृत करवाना पड़ेगा तो बच्चों इस तरह के वेवसाई का आप मूल भाव यह समझें कि यह वह वेवसाई है जो वेवसाई तो है लेकिन साथ ही साथ इसका उदेश्य है लोगों और खास करके जो सदस्य है वेवसाई के उनका हित देखना ऐसे कई उदहारन हमारे देश में पाये जाते हैं जहां सहकारी समेतियों के रूप में वेवसाई खड़े किये गए और वो बहुत प्रेरक कहानिया वो वेवसाई हमारे लिए बन गए मैं चाहूंगा बच्चों कि आप इन वेवसाईों के बारे में इनके ढूणने और पढ़े हैं इनके बारे में ऐसे अनेक उधारन आपको मिलेंगे चाहे वो गुजरात में दूद की उत्पादन के छेतर में बनी एक बड़ी कमपनी हो जो दुनिया भर में दूद उत्पादन में अग्रणी हो गई चाहे वो पापड बनाने वाली कमपनीया हो चाहे वो कई उद्योग ऐसे आपको मिलेंगे जब आप ढूड़नेंगे उनको जो सहकारी समीती के रूप में हैं जिनोंने सेवा भावना से अपने व्यवसाई को शुरू किया और वो अपने अपने छेतर में अग्रणी स्थिती में आ गई एक दूसरे के सहायता और एक दूसरे के हितों को बढ़ावा देने की भावना के साथ अपना व्यवसाई शुरू कहते हैं तो आईए इस तरह के व्यवसाई के मुख्य विशिष्टाओं या लक्षणों को एक बार वापस जान लेते हैं सबसे पहली चीज जो हमने देखी वो यह थी कि इस तरह का व्यवसाई भारत में कानूनी रूप से व्यद्यानिक स्थिती में होना चाहिए और ऐसा तब संभव है जब वो सहकारी समिती भारत में सहकारी समिती अदेनियम 1912 के अंदर पंजिकरित हो तो पहली विशेष्टा क्या हुई कि इस तरह के व्यवसाई का पंजिकरिन होना आनेवारी है दूसरी विशेष्टा है इसकी सदसेता तो इसकी सबसे बड़ी खासेतों में से है कि इसके सदस्य स्वेच्छा से जुड़ते हैं इसके सदस्यों की जो सहदस्या होती है वो स्वेच्छा इसे होती है जब कुछ लोग मिलकर आपस में एक दूसरे के साथ काम करने और एक दूसरे की हितों को बढ़ावा देने के लिए स्वेम जुड़ते हैं और व्यवसाई को आगे लिके जाते हैं तीसरी विशेष्टा यह है कि इन सदस्यों का जो दाईत्तुर रहता है इस व्यवसाई में वो उनके अंश यानि उनके हिस्से तक ही नियंतरित रहता है व्यवसाई के रिणों के भुगतान के लिए इन सदस्यों की व्यत्तिगत संपत्थी का उपयोग नहीं किया जा सकता है पर क्योंकि इसमें सदस्यों के संख्या जादा हो सकती है इसलिए इसकी चौथी सदस्यता यह निकल कर आती है कि अब व्यवसाय निरंतर बना रहता है कुछ सदस्यों के आने जाने से इस व्यवसाय के निरंतरता पर प्रभाव नहीं पड़ता इसकी चौथी विशेष्टा यह है और जो कि सबसे महत्वपूर्ण विशेष्टा भी है कि इस तरह का व्यवसाय सेवा भावना के साथ शुरू किया जाता है लाब इसका प्रात्मिक उदेश नहीं होता इस तरह के व्यवसाय के शुरू होने के पीछे सबसे बड़ी जो बड़ा जो देश होता है वो यह होता है कि सदस्य मिलकर काम करते हैं और एक दूसरे के हितों को बढ़ाने की कोशिश करते हैं इसकी पाचवी विशेष्टाईया है कि इस तरह के विवसाई का जो नियंत्रण है वो एक प्रमंधन कमिटी के हाथों में स्वापा जाता है जो किसी भी विशेष्टाई पर कोई भी निर्णय लेने से पहले सभी सदस्यों के मतों का इस्तेमाल करकर एक लोकतांत्रिक तरीके से अपने फैसले लेती है तो इस प्रकार बच्चों हमने इस तरह के विवसाई की पाँच विशेष्टाई देखी। और अब गुणों को समझने की कोशिश करें तो आप पाएंगे कि इसके कुछ गुण इस प्रकार हैं कि इस तरह का व्यवसाई सर्वपथम निरंतर बना रहता है यानि कि सदस्यों के आने या जाने का व्यवसाई के आयू पर प्रभाव नहीं पड़ता है दूसरा इस तरह के व्यवसाई में पूंजी सामान्य तोर पर पिछले दोनों व्यवसाईों से जादा होती है क्योंकि स्कैनर से दस्यों की संख्या भी जादा होती है तीसरा इस तरह के व्यवसाई में लोकतांत्रिक गुणों को बढ़ावा मिलता है क्योंकि इसके फैसले लोकतांत्रिक तोर पर वोटिंग के द्वारा या सबके मतों के द्वारा लिये जाते हैं इसी प्रकार इसके हम कुछ आपगुणों की चर्चा भी कर सकते हैं सबसे पहला आपगुण तो यह है कि क्योंकि इस तरह के विवसाय का पंजी करण अनिवारी है और साथ ही साथ इस तरह के विवसाय में जो सरकार है वो भी काफे निगरानी रखती है तो कई बार इस तरह के विवसाई को अपने वित्य जानकारियां, अपने कामकाज से जुड़ी हीवी सूचनाएं सरकार के साथ साजा करने पड़ सकते हैं और सरकार का इनके कामकाज में काफी डखल हो सकता है इसकी एक विशिष्टा यह भी है कि हाला कि इसमें सदस्यों के संख्या जादा है पर फिर भी ये सदस्य सामानी तोर पर आम नागरिक और छोटे विवसाई आदी होते हैं जिनके पास पून जी की कही ना कहीं कमी होती है जिसकी वजह से सदस्य जादा होने के बावजूद भी कई बार इस तरह के विवसाईों को पून जी का अभाव या उसका सामना करना पड़ सकता है इसका एक अवगुण यह भी है हाला कि इसके अंदर सदस्यों के संख्या जादा है फिर भी क्योंकि यह सदस्य बहुती आम परिवारों से आते हैं यह आम छोटे विवसाई होते हैं तो इनके पास पून जी का कभी ना कहीं अभाव हो जाता है तो जादा सदस्य होने के बावजूद पून जी की मात्रा कई बार अपरियाप्त साबित होती है तो इसलिए कई बार ऐसा देखा गया है कि अक्षम प्रबंधन के कारण इस तरह के विवसाई या समितियां बहुत जल्दी अपना विवसाई बंद कर लेती है तो बच्चों ये सहकारी समितियों के विशिष्टाओं और उससे जुड़े हुए गुण और अबगुण हमने देखें अब क्योंकि सहकारी समितिय एक ऐसा प्रकार है विवसाई का जो आम लोग अपने साथ मिलकर शुरू कर सकते हैं इसके थोड़ी जानकारी होना अवश्यक है इसके कुछ मुक्य प्रकार है जैसे उभोक्ता समितिय, किसान समितिय, रिल समितिय, ठीके तो ये सारी समितिय जो है ये अपने अपने उदेश्य के अनुसार अपना नाम रखती है उधारण के तौर पर यदी एक उभोगता सहकारी समिती है तो उसका उदेश्य क्या होगा? यहां समिती उभोगताओं का एक ऐसा संगठन होती है जो उभोगताओं के हितों की रक्षा करने के लिए बनाई जाती है इनका उदेश्य होता है कि अपने सदस्यों के लिए या सुनेश्चित करना कि उन्हें उनके लिए जरूरी वस्तुएं अच्छी गुणवत्ता और अच्छी कीमत पर उपलब्द कराई जा सके इसी तरह उतपादक सहकारी समित्या भी होती है उनका उदेश्य होता है कि उतपादकों को खास करकर छोटे उतपादकों को या सुनेश्चित करके देना कि उन्हें अपने उतपादों या वस्तुएं और सेवाओं के विक्री के लिए उप्युक्त बाजार और उप्युक्त कीमतें मिल सके हैं इसके अलावा कई सारी किसान समितियां भी हमारे देश में पाई जाती हैं जिनका ओदेश ये पुरह वही है कि किसानों के हितों की रक्षा करना, किसानों के फसलों या उनके उत्पादों को सही समय पर, सही बाजार में और सही कीमतों पर विनमे या विक्री के लिए उपलब को भी बहुत अच्छे और सुगम तरीके से बढ़ावा देती है तो बच्चों सहकारी समिती एक बड़ा ही विशेश प्रकार का विवसाय है ये ना किवल हमारे देश में विवसाय करने का एक विकल्प देता है लोगों को बलकि या सामाजिक हितों और कल्यान को भी बढ़ावा देता है तो बच्चों इस अध्याय के आज के भाग में हमने तीन प्रकार के विवसाय क संगटनों के स्वरूप को जाना उनकी विशेशताएं गुण और अबगुण समझा अगले भाग में हम दो अन्य विवसाय क संगटनों को बड़े ही विस्तार में देखेंगे क्योंकि वो दो भारत में और विश्व में पाए जाने वाले सबसे प्रमुख विवसाय क संगटन के स्वरूप है एक है साज़दारी और दूसरा है सयुक्त पूंजे कंपनी इस भाग को अच्छे से देखें समझे और पढ़ें ताकि आप अगले भाग के लिए तयार हो सकें आज के लिए इतना ही धन्यवाद कर दो दो कर दो एक है